नमस्कार मित्रों, METAMITRA चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में ग्रास टोकन्स का क्लेम करेंगे, उसका स्टेकिंग करना सीखेंगे और साथ में कुछ और जानकारी लेंगे। मित्रों, ग्रास टोकन का लिस्टिंग हो गया है। एक ग्रास टोकन की कीमत लगभग एक डॉलर के आसपास देखने को मिलती है। क्लेम करने से पहले कुछ हिसाब किताब कर लेते हैं। आपके पास जितने ग्रास टोकन्स हैं उसकी कीमत निकालें। शुरुआत से माइनिंग करते होंगे तो 40-50 टोकन्स मिले होंगे। आपकी रेफरल टीम ज़्यादा होगी तो 100, 200 या 2000 भी टोकन्स मिले होंगे। 40 टोकन्स के एक डॉलर के हिसाब से 3300 रुपये होते हैं और 100 टोकन्स के 8300 रुपये। अब ग्रास टोकन्स का सोलाना ब्लॉकचेन पर सोलाना के phantom wallet में क्लेम करने के लिए 0.006 सोलाना यानी लगभग नब्बे रुपये फीस लगेगी। उसके लिए वॉलेट में पहले सोलाना कॉइन होने चाहिए, नहीं है तो खरीदने पड़ेंगे। पैसे खर्च नहीं करने हैं तो एक रास्ता है, क्रिप्टो को क्रिप्टो से खींचना पड़ेगा। आपने टेलीग्राम का नॉट कॉइन या डॉग कॉइन फ्री में माइन किया होगा तो उसको टॉन कॉइन में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे करना है वो पिछले 242 नंबर के वीडियो में बताया था। तो आपके पास एक्सचेंज पर टॉन कॉइन है तो एक्सचेंज पर ही टॉन कॉइन को सोलाना में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके लिए कन्वर्जन फीस नहीं लगेगी। एक टॉन को सोलाना कॉइन में कन्वर्ट करके अपने phantom wallet में भेज सकते हैं। एक्सचेंज से वॉलेट में सेंड करने की फीस 0.01 सोलाना टोकन्स लगेगी, यानी लगभग डेढ़ सौ रुपया लगेगी। देखिए, आपके पास टॉन कॉइन नहीं है तो ही इतने रुपये खर्च होंगे, यानी वो नब्बे रुपये और डेढ़ सौ रुपये, कुल मिलाकर दो सौ तीस रुपये। परंतु आपके पास वो फ्री वाले माइनिंग प्रोजेक्ट्स जैसे कि डॉक्स कॉइन या नॉट कॉइन के टॉन कॉइन बनाकर पड़े हैं तो एक भी रुपये का खर्च नहीं होगा। देखिए, हम क्रिप्टो को कभी भी पैसों से खरीदने की सलाह नहीं देते। ये तीन स्टेप में काम हो जाएगा, इसलिए पहले हिसाब किताब करके प्रॉफिट मिलता है तो ही क्लेम करें, अन्यथा नहीं। याद रखें, पंद्रह जनवरी 2025 तक ये क्लेम कर सकते हैं, उसके बाद बटन डिसेबल हो जाएगा। ग्रास की माइनिंग चालू है, दूसरा स्टेज शुरू हो चुका है और कोई भी व्यक्ति अपने लैपटॉप या मोबाइल से अभी भी ग्रास में ज्वाइन हो सकता है। ग्रास नेटवर्क में आपका योगदान सभी टाइम पीरियड में कैप्चर किया जाएगा और प्रत्येक चरण के अंत में टोकन्स डिस्ट्रीब्यूट होंगे। तब फिर से इसी प्रकार अपने ग्रास टोकन्स क्लेम कर सकेंगे। तो आइए सबसे पहले ढाई सौ रुपये की गैस फीस का इंतजाम करते हैं। याद रखें, किसी भी एक्सचेंज पर आपके कोई भी टोकन्स पड़े हैं उनको सोलाना में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ उदाहरण में हम कूकॉइन एक्सचेंज का उपयोग करेंगे। तो कूकॉइन एक्सचेंज ओपन करें, नीचे एसेट वाले सेक्शन में जाएं, आपके पास जो टोकन्स होंगे वो दिखेंगे। हमें टॉन कॉइन को सोलाना में कन्वर्ट करना है तो पहले कूकॉइन एक्सचेंज में ही फंडिंग में से ट्रेडिंग वाले सेक्शन में ट्रांसफ़र करने पड़ेंगे। ट्रेडिंग वाले सेक्शन में लाने के बाद ही टोकन्स को सेल कर सकेंगे या कन्वर्ट कर सकेंगे। चलिए एक टॉन कॉइन को ट्रेडिंग में ट्रांसफ़र करते हैं। उसके लिए टॉन कॉइन पर क्लिक करके नीचे ट्रांसफ़र बटन पर क्लिक करें। यहाँ ऊपर फंडिंग सिलेक्ट करें और नीचे ट्रेडिंग वाला ऑप्शन सिलेक्ट करें। कंफर्म बटन पर क्लिक करें। अब ऊपर ट्रेडिंग वाला सेक्शन चेक करेंगे तो टॉन कॉइन्स दिखेंगे। ट्रेडिंग वाले सेक्शन में कन्वर्ट बटन दिखेगा, वहाँ से टॉन कॉइन को कन्वर्ट कर सकते हैं। परंतु हम टॉन कॉइन पर क्लिक करके ये स्क्रीन में नीचे कन्वर्ट बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ ऊपर टॉन कॉइन और नीचे सोलाना कॉइन सिलेक्ट करें।
TON कॉइन वाले बॉक्स में मैक्स पर क्लिक करें या फिर मैन्युअली एक नंबर टाइप करें, यानी कि वन। नीचे कन्वर्ट टू सोल बटन पर क्लिक करें। ऑर्डर प्लेस करने के लिए कंफर्म बटन पर क्लिक करें। देखिए यहाँ कन्वर्जन फीस नहीं लगेगी। बिना कोई फीस के एक TON कॉइन का 0.027 सोलाना टोकन्स बन जाएगा, जो आपके एक्सचेंज पर ट्रेडिंग वाले सेक्शन में दिखेगा। तो TON का सोलाना बन गया, पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। अब दूसरा स्टेप, ये सोलाना को अपने उस वॉलेट में भेजना है जिसको grass network में कनेक्ट करके रखा था, वेरीफाइड करके रखा था। आपने सोलफ्लेयर या कोई दूसरा wallet connect करके वेरीफाइड किया था तो उसमें ये सोलाना टोकन्स को भेजना है। हमने phantom wallet को कनेक्ट करके रखा था तो हम उसमें ये सोलाना टोकन्स भेजेंगे। उसके लिए वॉलेट ओपन करें और वॉलेट में सोलाना पर क्लिक करें और रिसीव बटन पर क्लिक करें। ये वॉलेट एड्रेस को कॉपी करें। अब कुकॉइन ऐप में जाएं और कुकॉइन एक्सचेंज पर ट्रेडिंग वाले सेक्शन में विड्रॉ बटन पर क्लिक करें और सोलाना सिलेक्ट करें। यहाँ वो वॉलेट का एड्रेस पेस्ट करें जो हमने कॉपी किया था। नीचे नेटवर्क सोलाना चेक करें। विड्रॉल अमाउंट में मैक्स पर क्लिक करेंगे तो सभी सोलाना कॉइन्स आ जाएंगे। यहाँ 0.02 सोलाना टोकन्स आएंगे जो हमने एक TON कॉइन को कन्वर्ट करके बनाए थे। अब ध्यान से देखें, नीचे ट्रांजैक्शन फीस 0.01 सोलाना टोकन्स लगेगी, यानी तकरीबन डेढ़ सौ रुपया। यहाँ पर ये फीस कटने के बाद ही बचे हुए सोलाना कॉइन्स phantom wallet में जाएंगे। नीचे विड्रॉ पर क्लिक करेंगे तो सभी डिटेल्स एक बार फिर से देखने को मिलेगी। यहाँ फीस कटने के बाद 0.0180 सोलाना टोकन्स वॉलेट में जाएंगे। इसको कंफर्म करें। आगे प्रोसेस में अपना ओटीपी और टू वे ऑथेंटिकेशन जो एक्सचेंज के प्रोसेस में होता है वो प्रोसेस कंप्लीट करेंगे तो वॉलेट में सोलाना टोकन्स दिखेंगे। इस प्रकार स्टेप टू कंप्लीट हुआ, यानी वॉलेट में ट्रांजैक्शन फीस का इंतजाम हो गया। अब आखिरी स्टेप, ग्रास टोकन्स को क्लेम करना है। उसके लिए गूगल क्रोम में ग्रास की वेबसाइट पर अपना डैशबोर्ड ओपन करें। मोबाइल है तो मोबाइल में मिसिस ब्राउज़र में या कीवी ब्राउज़र में यह डैशबोर्ड ओपन करें। उसमें रिवॉर्ड वाले सेक्शन में विजिट वेबसाइट पर क्लिक करें। अपना सोलाना वॉलेट का एक्सटेंशन ओपन करके कनेक्ट करें। देखिए क्लेम एयरड्रॉप पर क्लिक करने से पहले दो सेटिंग करनी है। अब ध्यान से देखें। देखिए क्लेम एयरड्रॉप पर क्लिक करने से पहले दो सेटिंग करनी है, उसके बाद ही क्लेम एयरड्रॉप पर क्लिक करना है, उससे पहले नहीं। ओके, तो पहली सेटिंग है, यहाँ ऊपर प्रायोरिटी में अल्ट्रा सिलेक्ट करके सेव करना है और बाजू में सेटिंग वाला आइकन क्लिक करके आरपीसी एंड पॉइंट में क्विक नोड सिलेक्ट करना है। हीलियस या अदर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये आरपीसी एंड पॉइंट के बारे में इसी वीडियो में आगे जानेंगे। अभी क्लेम एयरड्रॉप पर क्लिक करके ये एग्रीमेंट ओपन करना है। ड्रैग करके नीचे आना है। ये बटन इस प्रकार नीचे ड्रैग करेंगे तो ही एक्सेप्ट बटन पर क्लिक होगा। एक्सेप्ट बटन पर क्लिक करके प्रोसेस शुरू होगा। अपने वॉलेट में लॉगिन करके ओपन करें। उसमें दिखाएगा कितने ग्रास टोकन्स आएंगे और कितनी फीस लगेगी। यहाँ ग्रास टोकन की दोनों फिगर मैच होती है। ट्रांजैक्शन फीस 0.00601 सोलाना में लगेगी, लगभग नब्बे रुपये के आसपास। वॉलेट में कंफर्म बटन पर क्लिक करें और थोड़ा इंतज़ार करें।
ग्रास वेबसाइट में ये सक्सेसफुल का मैसेज दिखेगा। हाँ, तो इसी प्रकार तीसरा स्टेप कंप्लीट हुआ। अब वॉलेट में जाकर देखेंगे तो ग्रास टोकन्स दिखाई देंगे। इसको स्टेक कर सकते हैं या बेच भी सकते हैं। स्टेक करने के लिए वॉलेट में नहीं, परंतु ग्रास की वेबसाइट में सब कंट्रोल होता है। मतलब स्टेकिंग का मैनेजमेंट ग्रास फाउंडेशन की वेबसाइट से होगा। चलिए स्टेकिंग भी देख लेते हैं। स्टेकिंग मतलब अपने ग्रास टोकन्स को फिक्स डिपॉजिट में रखना, जिससे ब्याज के तौर पर कुछ और ग्रास टोकन्स कमा सकेंगे। अपने ग्रास टोकन्स को स्टेक करने के लिए स्टेक बटन पर क्लिक करें। उसके लिए सोलाना में ट्रांजैक्शन फीस लगेगी। देखिए फीस नहीं है तो वॉलेट में ही कुछ ग्रास टोकन्स को अब सोलाना टोकन्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके लिए स्वैप पर क्लिक करें। स्वैप करने की लगभग पाँच रुपया फीस लगेगी। यहाँ हम पाँच ग्रास टोकन्स को सोलाना में स्वैप करेंगे। पाँच ग्रास टोकन्स के 0.02 सोलाना बन जाएंगे। इस प्रकार स्टेकिंग करने की फीस का इंतजाम भी उसी ग्रास टोकन्स में से कर दिया। अब स्टेक करते हैं। 100 ग्रास टोकन्स को स्टेक करके दिखाएंगे। यहाँ 100 यानी 100 टाइप करके स्टेक पर क्लिक करें और वॉलेट ओपन करें। स्टेक करने के लिए 0.0006 सोलाना यानी लगभग आठ रुपये की फीस लगेगी। वॉलेट में स्टेकिंग का ट्रांजैक्शन कंफर्म करें। वॉलेट में कंफर्म करने के बाद वेबसाइट में सक्सेसफुली स्टेकिंग का मैसेज दिखेगा और आपके स्टेक किए हुए ग्रास टोकन्स दिखेंगे। देखिए सात दिन के बाद इसको अनस्टेक कर सकते हैं, मतलब जब चाहे फिक्स डिपॉजिट तोड़ सकते हैं। यहाँ ब्याज के क्लेम रिवॉर्ड्स देख सकते हैं और क्लेम कर सकते हैं, तो एक्स्ट्रा ग्रास टोकन्स वॉलेट में आ जाएंगे। अब जानते हैं आरपीसी एंड पॉइंट क्या होता है। आरपीसी का पूरा नाम रिमोट प्रोसीजर कॉल है। आरपीसी एंड पॉइंट को दूसरे शब्दों में आरपीसी नोड मान सकते हैं। ब्लॉकचेन और क्रिप्टो करेंसी के संदर्भ में आरपीसी एंड पॉइंट एक प्रोग्रामिंग इंटरफेस है, सॉफ्टवेयर है, जिससे ब्लॉकचेन के बाहर की एप्लीकेशन उस ब्लॉकचेन नेटवर्क के साथ बातचीत होती है। ब्लॉकचेन के साथ इंटरेक्ट करने की परमिशन मिलती है। आरपीसी एंड पॉइंट के फंक्शन या कहो एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस यानी एपीआई का एक सेट होता है जो एप्लीकेशन को विभिन्न कार्य करने की अनुमति देता है, जैसे कि ब्लॉकचेन के डेटा रिट्राइव करने के लिए, टोकन्स का ट्रांजैक्शन करने के लिए, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट करने के लिए और वॉलेट का बैलेंस चेक करने के लिए। मतलब इन सबको सीधा ग्रास फाउंडेशन की वेबसाइट से मैनेज करने के लिए बीच में आरपीसी एंड पॉइंट होता है। ये कुछ पॉपुलर आरपीसी एंड पॉइंट के नाम है। दो तीन वेबसाइट देखेंगे। ये हीलियस की वेबसाइट है, ये क्विक नोड की वेबसाइट है, ये अल्केमी की वेबसाइट है। ये सबके नोड लगा सकते हैं, सबका अलग अलग नेटवर्क होता है। ये सोलाना ब्लॉकचेन पर टॉप टेन आरपीसी की लिस्ट है। सबके प्राइसिंग, परफॉर्मेंस, कस्टमर सपोर्ट और एपीआई के बारे में लिखा है। टाइम निकाल कर विजिट करना। एक और मस्त चीज़ जानते हैं कि ग्रास टोकन्स सोलाना ब्लॉकचेन का उपयोग करते हैं और सोलाना का एक फ़ोन भी लॉन्च होने वाला है जिसमें क्रिप्टो वॉलेट इनबिल्ट रहेगा। कुछ डी एप्स भी प्री लोडेड होगी। सोलाना अपना फ्यूचर बना रहा है।
अब grass network की बात करें तो उसका टोकनॉमिक्स रिलीज हो चुका है। टोटल वन बिलियन टोकन्स हैं, मतलब सौ करोड़ ग्रास टोकन्स। टोकनॉमिक्स को हिंदी में आसानी से समझाने के लिए यहाँ पर ट्रांसलेट किया है, जिसको शांति से पढ़ सकते हैं। मुख्य पॉइंट्स की बात करें तो यह एक फिक्स्ड सप्लाई टोकन है। टोकन का बड़ा हिस्सा कम्युनिटी को दिया गया है। लॉक्ड टोकन को वेस्टिंग से पहले स्टेक नहीं किया जा सकता। फाउंडेशन के टोकन्स का उपयोग इकोसिस्टम के विकास के लिए किया जाएगा। अभी भी ग्रास की माइनिंग चालू है, दूसरा स्टेज शुरू हो चुका है, अभी भी ज्वाइन हो सकते हैं। दो मिलियन यूजर से ज़्यादा एक्टिव नोड हैं। हर रोज़ सिक्सटी थाउजेंड जीबी से ज़्यादा multi model web data scrape होता है। इससे हर रोज़ चैट जीपीटी 3.5 जैसे मॉडल को ट्रेन करना संभव है। देखिए, 100 मिलियन नोड्स होने पर grass network fully decentralised internet scale करके गूगल की तुलना में आ जाएगा। अभी ग्रास ऐसा क्या खास काम करता है? तो भाई ग्रास एक डेटा रोलअप सिस्टम का उपयोग कर रहा है, जिससे पूरे वेब को बड़े पैमाने पर क्रॉल करने में, डेटा को अच्छी तरह व्यवस्थित करने में और एआई मॉडल के लिए रियल टाइम जानकारी अपडेट देने में सक्षम बनाता है। मित्रों, ग्रास प्रोजेक्ट में तीन तरह से रेवेन्यू जनरेट होगी। इनकम होगी इंटरनेट की बैंडविड्थ बेचकर, डेटा क्रॉलिंग करके ठीक से अरेंज करके बेचने से, और तीसरा सीधा एआई को रियल टाइम डेटा से मदद करके, ताकि एआई सटीक, इन्फॉर्मेटिव और रिलेवेंट रिप्लाई करें। मतलब रोबोट को जो भी पूछें रोबोट उसका सही जवाब दे सके। इसलिए भाई ग्रास प्रोजेक्ट में पोटेंशियल तो है, फ्यूचर में बहुत काम में आ सकता है। दुनिया में एआई भी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। ऐसे में आपके पास लैपटॉप, कंप्यूटर और इंटरनेट कनेक्शन है तो ग्रास में जुड़ना चाहिए। जितने भी टोकन्स मिलते हैं काम के हैं। फ्यूचर में grass network में अच्छे काम होने से उसके टोकन्स की कीमत भी बढ़ सकती है और किस्मत भी खुल सकती है। तो किस्मत खोलने के लिए, सुख सौभाग्य प्राप्त करने के लिए बहते समय के साथ नया नया जानते रहें और प्रसन्न रहें। METAMITRA से जुड़े रहें। मेरा मित्र METAMITRA.